कहानी की सुरुवात होती है बिली नाम के एक विजल से जो अपने बेश्ट फ्रेंज सोकराटीज नाम के एक लाइन के साथ मस्ती कर रहा होता है तब उसे वहाँ हाइना पूप मिलता है जिसे वो एक छड़ी की मदद से गोल्फ की तरह खेलने लगता है तब ही वहाँ उसकी वाइब बोनी आती है और उसे कहते है कि वो पानी लाने के लिए जाने वाला था पर वो यहाँ टाइम पास करने में लगा हुआ है वहाँ उस जंगल के कुईन हाथी उनके पास आती है और कहते है कि इस साल उनकी नदियों में पानी नहीं आया है जबकि हर साल तो इस समय तक नदियों में पानी आ जाता था पर पता नहीं इस साल क्या हुआ यहां से सीन सिफ्ट होती है और हम चाल्स नाम की एक चिकेन को दिखते हैं जिसे कुछी देर में उसका सर्फ डिनर में बदलने वाला होता है पर वो किसी तरह से अपने आपको छुड़ा कर वहां से भाग जाता है वो उसकी सिप से बाहर कूद कर एक छोटे से बोट में आ जाता है जहां उसे और भी कुछ एनिमल्स उस बोट पे मिलते हैं उन सारे एन इसानों के कदम नहीं पड़े हैं चाल्स उन सबसे कहता है कि वो उन सब कुछ जगा तक ले जाने में उनकी मदद करेगा इधर सेवेना के क्यूइन सबसे कहरी होती है कि उनके पास खाने क्या स्टॉक्स भी खतम हो रहा है और पानी के छोटे छोटे तालाब भी लगबग स जाना था वहीं कुछ दूर पे बफैलो और राइनो का ग्रूप आपस में पहले पानी पीने के लिए लड़ रहे होते हैं उनकी तरब ध्यान ना देते हुए बिली सीधा वहां के तालाब से अपने बॉटल में पानी भने लगता है जब उस पे राइनो और बफैलो की नज पानी लेकर आ रहे हैं पर उन बफैलो की वज़ा से बिली का सारा पानी बैज आता है जूनियर के दोस्त उसका मजाक उणाने लगते हैं वो बहुत उदास हो जाता है उसे मनाने के लिए बिली उसके पास जाता है पर वो बहुत गुस्से में होता है और वो बिली से कह देत सोक्राटीज के पास जाता है और कहता है कि उसके साथ पानी की तलास में जाना होगा क्योंकि उसकी फैमिली को पानी की जोरुरत है और उसे अपने बेटे जूनियर को भी दिखाना है कि वो एक लूजर नहीं है सोक्राटीज उससे कहता है कि वो कहीं नहीं जाने वाला है क्यो बहुत साल पहले वो उस वैली में गया था वहाँ बहुत ही खतरनाक जानवर रहता है जो वहाँ आने वाले को जिन्दा नहीं छोड़ता वो कहता है कि उसे अपनी जान की परवा है इसलिए वो उसके साथ नहीं आ सकता कुछ दिर बाद सोक्राडिस देखता है कि तभी कुछ दिर बाद उसे कुछ डरावनी आवाज सुनाई देती है वो पीछे देखता है तो खुस हो जाता है क्योंकि सोक्राडिस था वहाँ पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है वो लोग जल्दी से भाग कर उस वैली को पार करने लगते हैं पर कुछ दिरबादी बिली को वहाँ एक बड़ा सा काला तेंदुआ दिखाए देता है जो उसकी तरफ बढ़ रहा होता है पर अचानक से वो देखता है कि तेंदुआ डर से भागने लगा है वो कुछ समझ नहीं पाता है तब ही वो अपने पीछे देखता है वहाँ बड़ा सा एक पोलर बिया था जिसकी डर की वज़ा से वो तेंदुआ भागा था सोक्राटीस भी वहाँ आ जाता है वो लोग वहाँ चाल से और उसकी बाके टीम से मिलते हैं रात को वो सब वहीं आराम करते हैं वहाँ सोक्राटीस बिली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया उसने उस दिन वहाँ एक अलग ग्रियेचर को दिखा जिसे इंसान कहते हैं सुबह चाल सब को उठाता है वो बियर उनसे कहता है कि अब वो और कहीं नहीं जा सकता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा थक चुका है चाल सबने दो एनिमल टॉबी और अस्माइली को बिली के साथ पानी ढूनने के लिए भेजता है और वो उन दोनों टटल के साथ बियर के साथ ही रहेगा वो चारों वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं और बहुत जल्द वो उस वैली के अंत तक पहुंच जाते हैं उन सब को वहाँ एक बड़ा सा डैम दिखाई देता है उसी डैम की वज़े से उनकी नदियों का पानी रुका हुआ था वो सब छुपते हुए डैम के उपर जाते हैं वहाँ वो देखते हैं कि नदि का सारा पानी यहाँ पे किसी ने कैद करके रखा हुआ है वही डैम के पास एक इडन पारडाइज नाम का होटेल था जहां आज बहुत से देश के लोग क्लाइमिट चेंज की मीटिंग अटेंड करने के लिए आने वाले थे उस होटेल का मालिक वहाँ आये हुए डेलिगेट्स को अपने होटेल में अपना पालतो मंकी टोटो से उनका वेलकम कराता है इधर एक वाटर बोट के सारे वो चारो एनिमल होटल तक पहुंच जाते हैं वो सब होटल के अंदर जाकर मस्ती करने लगते हैं बिली और सोकराटीस वहाँ के कॉन्फरेंस रूम में पहुंच जाता है जिसे देखकर वहाँ के सारे लोग बहुत डर जाते हैं वो तुरंत होटल के ओनर को कॉल करते हैं, ओनर वहां का हंटर को आवाज देता है, हंटर अपनी बंदूग लेकर वहां आता है और बिली को सूट करने लगता है, बिली उससे बचने के लिए वहां के पूल में गिर जाता है, पर वो हंटर वहां का एजिक्सन बटन दबा देत जिससे बिली डैम के पाइप से होते हुए बाहर गिर जाता है पर वहाँ उसे टोटो बचा लेता है टोटो उन सभी एनिमल को हंटर से बचाने के लिए उस होटल के एक रूम में उन्हें छुपा देता है पर वो सारे मिलकर उस होटल के कमरे को पूरी तरह से बरबाद कर देत तोटो उन सबको लेकर डैम के मोटर रूम में पहुंचता है बिली फ्लट गेट्स को खोनली की कोसिस करने लगता है तभी वहाँ वो हंटर आता है और सोकरेटीस को सूट करके बेहुस कर देता है बिली से वहाँ का एक बटन दब जाता है जिसकी वज़ा से फ्लट गेट्स खुलने लगता है और वो भी उसमें गिरकर बहने लगता है और उसमें वैकर वो वहाँ से बाहर निकल जाता है टूबी और असमाईली भी उसके थुरू ही बाहर आ जाते है वो हंटर जल्दी से फ्लट गेट्स को बंद करता है और उन सब को माने के लिए अपनी जीप लेकर उनके पास पहुंचता है वो सब भागने लगते हैं वो अपनी जीप से उनका पीछा कर रहा होता है पर चाल्स उन दोनों टर्टल की मदद से उसकी जीप को पलड़ देता है सुकराटीस को उन लोगों ने एक पिंजरे में कैद करके रखा हुआ था वो उसे लास विगास के किसी जू को बेचने वाले थे चाल्स वहां के बाकि सभी एनिमल से कहता है कि उसे सेवेना के सभी एनिमल से जाकर बात करनी चाहिए और उन सब को यहां बुला कर इस डैम को तोड़ देना चाहिए वो सब वापस से सेवेना जाते हैं और सारे एनिमल को इकठा करके बताते हैं कि कैसे इंसानों ने उसके जंगल में आने वाले पानी को डैम में कैद करके रखा हुआ है और अगर अभी उन्होंने कुछ नहीं किया तो वो लोग बहुत जल्द खत्म हो जाएंगे और अगले दिन हम बहुत से जानवरों के जुन्ड को डैम की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं पर उनके साथ बैफैलो और राइनो का ग्रूप नहीं था क्योंकि वो उनका साथ देने से मना कर देते हैं वो सारे अनिमल डैम के करीब पहुँच चुके थे तभी वो हंटर एक प्लेन में बैट कर वहाँ आता है वो उन पर एक मिसाइल दागने वाला होता है पर तभी वो देखता है कि उसके पीछे टोटो है वो उसे मानने लगता है और गलती से बटन दबने की वज़े से वो मिसाइल वहां के डैम के पाइप के अंदर चली जाती है पर वो फटती नहीं है टोटो किसी तरह उस प्लेन को लैंड करवाता है उस होटेल के मालिक का बेटा माया सोक्राटीज को उसके पिंजरे से आजाद कर देता है और इधर चाल्स अपने एनिमल्स को डैम पे अटेक करने को कहता है सब अपनी पूरी ताकत के साथ डैम को तोडने की कोसे इसकरने लगते है तब ही वो देखते हैं कि बफैलो और रैनो की टीम उनकी मदद के लिए आई है वो सारे उस डैम को तोडने लगते हैं डैम अब थोड़ा सा हिलने लगा था पर इतना काफी नहीं था तब ही बिली को वहाँ एक हाइना पूप दिखाई देता है वो तुरंत एक लगडी के डंडे से उसे गोल्फ की तरह ही सौट मारता है और वो सीधा जाकर के डैम के होल में उस मिसाइल को लगती है और वो फट जाती है डैम अब तूटने लगता है उसमें से पानी के फुआरे आने लगती है और फाइनली पूरा डैम तूट जाता है सारे जानवर उसमें बहकर जंगल की तरब जाने लगते है सोकरेटीस भी बिली के पास आ चुका था और उस दिन के बाद सैवेना में कभी पानी की कमी नहीं हुई सारे जानवर वाँ खुसी खुसी रहने लगे माया और उसके डैड भी यह देखकर खुस थे और इसी के साथ यह मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज डू लाइक एंड सेर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो माइ चैनल और प्रेस देट बेल आइकन